न्यू फैमिलीज के लिए आई थिंक ये बहुत बड़ी एक होप की इन्होंने बात शेयर करी है कि पाँच साल पहले ही यहाँ पे इलाज के लिए आए थे और जिन्होंने बात बोली ना कि मेरे हस्बैंड कार ड्राइव करके गए थे, तो इनका एक इतना मेजर एक्सीडेंट हुआ था क्योंकि हस्बैंड ने अल्कोहल लिया हुआ था, इंटॉक्सिकेटेड स्टेट में थे, जहाँ पे सिर्फ ये नहीं जो दूसरी गाड़ी में फैमिली थी वो भी ख़त्म हो सकती थी। तो वो इनका रॉक बॉटम था, वो उनका एक पॉइंट, टर्निंग पॉइंट था ज़िंदगी का कि अब बस, अब तो इलाज चाहिए। मतलब जब बात, बिकॉज जब हम बात करते हैं ये फेटल डिजीज़ है तो ज़रूरी नहीं कि वो ड्रिंक करके ही कुछ हो जाएगा, एक्सीडेंट भी हो सकते हैं, मतलब उस हाल में कुछ भी हो सकता है। तो अगर नीरू मैम यही शेयर कर रहे हैं कि क्योंकि इन्होंने माना कि एक बीमारी है और इलाज में आए और फिर सब कुछ डॉक्टर के हिसाब से किया, तो आज पाँच साल के बाद वही हस्बैंड जो बीमार थे वो ड्राइव भी कर रहे हैं, अकेले भी जा रहे हैं, बड़ी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं। काफ़ी उनके रिकवरी में काम से रिलेटेड भी काफ़ी चैलेंजेस आए। अब वो इतना दूर ट्रैवल करके रोज़ अपनी ड्यूटी करते हैं, he is an officer in excise department. तो यानी कि साइंस ने एक अच्छा रिकवरी प्रोटोकॉल बनाया है, इलाज बनाया है, प्रोवाइडेड हम फॉलो करें। बट हमारा ना रोज़ का यही चैलेंज रहता है कि मैं देख रही हूँ कि कितनी अच्छी तरह से आ, तीन सेशन चले जिसमें बताया गया ये बीमारी के लक्षण हैं, ये पांच केमिकल हैं, ये खराब हुए हैं इसलिए हो रहा है। मगर आज जब वो नई फैमिलीज नीचे पर्सनल सेशन के लिए आई तो उनका यही सवाल था कि पेशेंट को समझाओ, पेशेंट क्यों नहीं मान रहा। तो मतलब इतना ज़्यादा मुश्किल क्यों होता है मानना कि ये बीमारी है। और सारी की सारी जो रिकवरी है, ट्रीटमेंट है, वो इसी बात पे फंसा हुआ है कि जब फैमिली ने माना बीमारी है, रिकवरी शुरू। और जब तक फैमिली मानेगी नहीं ये बीमारी है, तब तक रिकवरी शुरू नहीं हो सकती। तो कल हम यही बात कर रहे थे कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो हमारे पेशेंट के रिकवरी को, ट्रीटमेंट को ख़राब करती है। और मतलब इलाज है, मगर हमारे अंदर कुछ ऐसी बातें हैं, कुछ ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से हम ही इलाज नहीं होने देते। मतलब आप दोनों सिचुएशन देखो, इलाज के लिए आए हैं मगर इलाज हम ही नहीं होने दे रहे, कभी किसी कारण से, कभी किसी कारण से, कभी लोगों के डर से, कभी शर्म के डर से, और इसको हम एक्सेप्ट नहीं करते। तो चलो आपसे पहले बात शुरू करते हैं, फिर आप लोगों को मौका नहीं मिलता अपनी शेयरिंग का। किसी की कोई भी शेयरिंग, कोई भी सवाल।
नई फैमिलीज हैं, सौ सवाल होते हैं। हाँ जी मैम, आप पूछिए कुछ। कैसा महसूस हो रहा है, क्यों आए थे आप यहाँ पे? राहुल इनको देना माइक, सबसे पीछे जो बैठे हैं। हाँ जी मैम।
हम्म, मैं अपने बेटे को लेके आई थी कि वो बस एक उसको हमें भी पता ही था लेकिन मतलब वो भी मानने को तैयार नहीं था कि मुझे कोई प्रॉब्लम है वो, लेकिन वो रियलिटी से बिल्कुल दूर हो चुका था। उसकी प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी थी। अभी थर्टीन डेज़ यहाँ रहे, उसके बाद अभी वो हर्मिटेज में है। आज मिल के भी आई हूँ उससे। बात अभी भी वही है कि मुझे यहाँ से ले जाओ, मैं ठीक हूँ बिल्कुल। लेकिन अभी भी वो समझ नहीं रहा, धीरे धीरे समझेगा। पहले से
तो जब आप तेरह दिन के बाद यहाँ पे रह के फिर वहां गए और आज मिले और आपको बात करके पता चला कि फिर अभी तक वही बातें कर रहे हैं, तो गुस्सा नहीं आया?
नहीं, बिल्कुल नहीं आया, क्योंकि मुझे पता है इतनी जल्दी वो बीमारी इतनी जल्दी जाने वाली नहीं है।
क्यों?
उसे समझ आ, मैं समझ चुकी हूँ क्योंकि मैं ये मीटिंग्स सुनती हूँ, मुझे पता है ये बीमारी बहुत टाइम लेगी। हमने भी उसे बहुत टाइम ऐसे ही छोड़े रखा ना, ये गलती हमारी भी थी।
ये रियलाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पहुंचकर हम चाहते हैं कि जल्दी जल्दी कुछ हो जाए, जल्दी जल्दी कुछ हो जाए, कोई मैजिकल ड्रग है, कोई मैजिक इंजेक्शन लग जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है।
नहीं, जल्दी जल्दी। नहीं, नहीं।
ऐसा कहीं पे कुछ नहीं है जो आप टीवी में भी देखते हो, ये दवाई खाने में मिला दो, ये दे दो, छुपके से वो दे दो, ऐसा कुछ भी नहीं है।
नहीं, कुछ नहीं।
ये बीमारी को ख़त्म करने की कोई दवा नहीं बनी, बस एक तरीका है। और सबसे बड़ी बात जो आपने रियलाइज करी और शेयर करी कि इतना टाइम लगा बीमारी को बनने में और इतनी देर से बीमारी ना इलाज रही, तो अब जब वो इलाज में आया तो टाइम लगेगा।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म, ना इलाज सही। और सबसे बड़ी बात, ये बीमारी एक ऐसी बीमारी है जो छलावे देती है, मतलब हमें बेवकूफ़ बना देते हैं पेशेंट ही कि नहीं नहीं मैं ठीक हूँ, और हम भी बेवकूफ़ बनते हैं।
जैसे जैसे कोई एग्जाम्पल दीजिए।
जैसे आज की एग्जांपल है, आज भी बार बार कह रहा था, बार बार यही चीज़ें, मैं कोई एडिक्शन में तो हूँ नहीं, मैं तो बिल्कुल, मुझे देखो कोई स्मोक का भी नहीं रहा, कुछ भी नहीं, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, पर मैं अपने घर में रहना चाहता हूँ। मतलब वही वो बार बार मैनिपुलेट कर रहा था, और हम हमेशा से ऐसे ही हो जाते हैं, वो हम सोचते हैं कि अब तो ये बिल्कुल ठीक हो गया, बातें भी ठीक कर रहा है, लेकिन नहीं, वो अंदर वो जो चीज़ बैठी है, जब तक ये बोल रहा है वो ठीक नहीं है। मैंने ये सोच लिया कि वो जब तक ये बोल रहा है ना तब तक ठीक नहीं है। और उसको आज भी यही समझाया कि पहले तू ना यहाँ पे रह रहा है तो ये चीज़ तेरी एडिक्शन के लिए नहीं है, चलो आप एडिक्शन में नहीं हो इस टाइम, लेकिन आपको लाइफ की नई नई चीज़ें सीखनी है कि आपको बाहर निकल के चीज़ों को हैंडल कैसे करना है।
देखो, ये तो उसको समझाने के लिए हमने बोल दिया, मगर हमारे को हमारे बच्चे की, हमारे पेशेंट की बीमारी पता होनी चाहिए।
हम्म। कंडीशन पता है। बिल्कुल बिल्कुल।
आपके केस में एडिक्शन भी है और अब साइकेट्रिक इश्यूज भी बन गए, हमें होना चाहिए।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
अब अगर नशा अंदर जाएगा तो फिर से वो एपिसोड होगा जो उसको हुआ साइकोसिस।
हमें पता है। सबसे बड़ी बात ये है कि अभी वो उस पोजीशन में ही नहीं है कि बाहर जाके कुछ भी मैनेज कर पाए। अभी तो उसको टाइम लगेगा।
अ, जैसे मैम ने बोला कि अ, मतलब वो अभी वो चीज़ें नहीं कर सकता जो चीज़ें हम उससे एक्सपेक्ट करते हैं। आई थिंक इवन दो जब आप रिकवरी में होते भी हो तो अगर आपको पाँच साल हो गए, दस साल हो गए, इट डजेंट मैटर. एक पेशेंट का जो बिहेवियर है ना, कुछ उसके जो करेक्टर फ्लॉज है वो हमेशा रहेंगे और हमें वो एक्सेप्ट करने पड़ेंगे, ठीक है। अब जो बंदा पहले एज अ पेशेंट वो ड्रग लेके या कोई सब्सटेंस लेके उसकी एनर्जी डिफरेंट थी, अब उसको वो चीज़ नहीं मिल रही है।
वही बात।
और हमने हर्मिटेज में एक ऐसा प्रोसेस रखा है जहाँ पे हम उनको न्यू स्किल सिखाते हैं, तो that person is totally a new person now. तो उसके जो नेचर, उसकी जो जो बेसिक नेचर्स हैं वो शायद सेम रहेंगे, लेकिन जो न्यू टेक्निक वो सीख रहा है टू डील विद थिंग्स वो डिफरेंट है। लेकिन हमें कुछ चीज़ें एक्सेप्ट करनी होती है कि हम ओवर एक्सपेक्ट नहीं कर सकते अपने पेशेंट से, because he is a patient, right.
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो हम जब ओवर एक्सपेक्ट कर लेते हैं ना, तो तभी भी आई थिंक वो रिकवरी में हमारी कहीं ना कहीं
यही यही चीजें हम बैठ बैठ के सीखते हैं कि इसी को, इसको भी एक्सेप्टेंस बोलते हैं ना, कि अगर हमने एक्सेप्ट कर लिया ये बीमारी है तो और ये डायबिटिक है, शुगर का पेशेंट है, अब ये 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 चीजें नहीं खा सकता।
राइट।
उसी तरह से हमारा जो पेशेंट है वो भी एक रिकवरी के प्रोसेस में अब उसकी क्या कैपेसिटी हो गई है, क्या फेज हो गया है, और मतलब हर चीज़ को ध्यान से देख के चलना पड़ता है।
Right.
हम एक्सपेक्टेशंस की बात कर रहे थे आज, तो ये बिल्कुल अच्छा वैलिड पॉइंट है। मैं तो खुद कहती हूँ कि इस ट्रीटमेंट में पेशेंट का नया जन्म होता है, क्योंकि बचपन से लेकर आज तक उसने जो सीखा होता है उसके काम नहीं आता।
दायरे
उसके थॉट्स, उसके बिलीफ सिस्टम, उसका माइंड, जो सर कहते हैं न्यूरो पाथवेज बन जाते हैं हमारे दिमाग में ना, एक मैप बन जाता है, जो एक रोड्स रोड्स बन जाती हैं, तो वो रास्ते सारे गलत बने होते हैं और इलाज में वो सारे नए रास्ते बनाए जाते हैं दिमाग में। वेरी राइट। तो ये प्रोसेस है, मतलब
न्यूरोप्लास्टिसिटी, दिस न्यूरोप्लास्टिसिटी एंड मतलब जो आप बोल रहे हो ना, वो बस यही है कि हमने अपने दायरे जो है we have to you know recognise.
I think it's very important कि अगर आपको रिकवरी में रहना है and being a family as well, being a family आप अपनी एक्सपेक्टेशंस को उतना ही रखते हो कि कि जितनी पेशेंट की कैपेसिटी है।
एक्चुअली क्या है, सिर्फ एक्सपेक्टेशन नहीं है, ये जो प्रोग्राम है क्योंकि ये एक प्रोसेस है, यहाँ पे फैमिली को हर मोड़ पे एक डिफरेंट रोल भी लेना पड़ता है।
हम्म,
एक टाइम होता है जब फैमिली आगे चल रही होती है, पेशेंट पीछे होता है। एक टाइम होता है फैमिली को थोड़ा पीछे हट के पेशेंट को भी आगे जाने देना होता है।
हम्म,
तो हम, और ये हर पेशेंट टू पेशेंट वेरी भी करता है, मतलब कुछ जनरल चीज़ें बोली जाती है। अब मान लीजिए बोला जाए कि शुरू शुरू में पेशेंट के साथ रहो क्योंकि उसकी अभी जो मत है इतनी डेवलप नहीं हुई है कि वो अपना फैसला सही कर सके, तो वो फैसला क्योंकि सही नहीं कर सकता तो उसके साथ रहना अच्छा है, उसको फैसले ना करने दो, अभी उसको कोई टेंशन वाला काम ना करने दो। पर अगर वही फैमिली तीन साल तक पेशेंट को कोई फैसला नहीं करने दे रही है, कोई जिम्मेवारी नहीं दे रही है, तो वो भी नुकसान है। तो प्रोसेस में फैमिली को अपडेट रहना पड़ता है कि अब मुझे पीछे हटना है, अब मुझे साथ चलना है, अब मुझे ध्यान रखना है, और ये सारी चीज़ें एक्सपर्ट ही बता सकते हैं या जो काउंसलर हमारे पेशेंट के साथ काम कर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारे इमोशंस और फीलिंग्स आड़े आ जाती है। हम हम खुश हो जाते हैं, जैसे हमें लगता है कि अब सब अच्छी बात कर ली, अब रूटीन भी ठीक हो गई, बिहेवियर भी बेटर हो गया, and because human memory is short lived, हम बहुत जल्दी भूल जाते हैं, तो हम ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं।
या डर डरने भी लगते हैं
डर तो हमेशा रहेगा, थोड़ा बहुत डर तो इज़ नेचुरल ऑल्सो और होना भी चाहिए, क्योंकि अगर बिल्कुल डर नहीं होगा तो हम कॉन्शियस नहीं रहेंगे, हम अवेयर नहीं रहेंगे, हमारे दिमाग में रहेगा कि everything is okay now, but क्योंकि बीमारी कनिंग है, so we have to keep this thing. तो इसलिए जो ये फॉलो अप बोला जाता है ना कि आप आए, आप हर्मिटेज भी चले गए, अब आप घर भी चले गए, क्योंकि बीमारी शरीर के अंदर बैठी हुई है। मुझे लगता है अगर यही रोज अपने दिमाग को सुना लेना कि बीमारी पेशेंट के अंदर है, ट्रीटमेंट ने बस पकड़ के रखी है, इलाज ने बस पकड़ के रखी है। अगर आप इलाज से बाहर हुए, अगर आपने दवाई, जैसे आपने शेयर किया कि दवाई बंद कर दी थी, है ना, मतलब पेशेंट अच्छा भला ठीक हो रहा था मगर हमने दवाई छोड़ दी, अब हमने दवाई छोड़ दी तो हम वापस आ गए। तो ये वाली चीज़ को इसीलिए शायद इतने सालों से ये कुर्सियां हैं, इसीलिए ये मीटिंग्स हैं। अब तो हमने ऑनलाइन भी शुरू कर दी बिकॉज सबके लिए पॉसिबल नहीं है कि अमृतसर में ही सेटल हो जाएं, यहीं पे रहने लग जाएं। तो जुड़े रहना ज़रूरी होता है, एक रिमाइंडर ज़रूरी होता है। जैसे हम एक बार पाठ पूजा नहीं करते, हम रोज़ पाठ क्यों करते हैं, हम रोज़ मंदिर गुरुद्वारा क्यों जाते हैं, हम बार बार ये चीज़ क्यों करते हैं? क्योंकि हर रिलीजन भी कहता है कि हम भूल जाते हैं, हम ये मायावी दुनिया में रहते हैं, हम भूल जाते हैं। आई थिंक सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो ये है शमशान जाने का, जब हम किसी की क्रिमेशन में जाते हैं, है ना, जब हम क्रिमेशन हो रही होती है और वहाँ खड़े होते हैं तो हमारे दिल में चल रहा होता है अच्छा मैंने भी यहाँ पे आना है, मेरे घर वालों के साथ भी ऐसा होगा, हमारे घर में भी डेथ आएगी, है ना। उस टाइम हम पूरी तरह से इन्वॉल्व होते हैं और जैसे जैसे वो सेरेमनी ख़त्म होती है और हम बाहर आते हैं तो उसके बाद वही, ओहो आज तो ये सब्जी बनानी है, आज तो वहाँ जाना है, आज ये करना है, we forget and we forget जब हम ज़िंदगी जी रहे होते हैं कि ये ज़िंदगी की सच्चाई है और आनी है, तो हमारी मेमोरी ही ऐसी है, हम जल्दी जल्दी भूल जाते हैं। तो अगर हम भूल जाएंगे तो ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएंगे, हम ध्यान नहीं रखेंगे।
देखो, जो भी यहाँ पे बैठता है उसको बताया जाता है ये प्राइमरी इलनेस है, इन इलनेसेस का क्योर नहीं है, ट्रीटमेंट है। तो ये कभी भी हो सकती है। अगर एक शुगर के पेशेंट को बीमारी है और उसकी शुगर ठीक चल रही है, जैसे मैम ने कहा मेरा बीपी कभी कभी बढ़ जाता है, तो हो सकता है दो तीन साल किसी की शुगर लेवल में रहे, रेंज में रहे, मगर उसके बाद एक दिन बढ़ जाए उसकी शुगर या उसकी शुगर गिर जाए। तो इसलिए क्योंकि दिमाग से रिलेटेड ये बीमारियां हैं, हमारी दिमाग से रिलेटेड सिचुएशन है, तो एवरी डे हमारे लाइफ में चैलेंजेस आएंगे। हो सकता है किसी दिन काम वाली जगह पे कोई लड़ाई हो जाए, कोई टेंशन आ जाए, घर में कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो हर चीज़ दिमाग से जुड़ी हुई है। और हमारा पेशेंट का ये छोटा सा एक हैंडीकैप है कि उसके जो स्किल्स हैं, उसके जो दिमाग की एक फिजिकल कंडीशन है, उसकी जो प्रीडिस्पोजिशन है, उसका जो दिमाग ही कुछ ऐसा बना है कि वो जल्दी अफेक्टेड हो जाता है। जैसे अगर हमें चीज़ इतना तंग करेगी, हो सकता है हमारे पेशेंट को इतना तंग करे। तो क्योंकि ज़िंदगी रोज़ बदलती रहती है, नए नए चैलेंजेस आते हैं, नई नई सिचुएशंस आती हैं, तो हमें हमेशा तैयार रहना है। तो ये जो हम यहाँ पे सब कुछ कर रहे हैं, हम ये तैयारी कर रहे हैं।